दिक्षित ज्वेलर्स जेवन देप निवास बाइपास रोर बीसी एस शिम्ला जा सकती है विधरम के नाम पर राजीती कर रही है जो कि सरासर कलत है यह इसमें और पहले की प्रेस कॉंफरेंस में यह फर्क है कि इतने भी हमारे इंडियन आलाइंस के जो नैशनल लेवल पर इंजिन पार्टियों का हमारे साथ जो है वो समय होता हुआ है और इकठे होके काम करने के लिए सब ने हां भरी है उसमें हिमाचल प्रदेश में जैसे आम आदिव पार्टी है सीपी आई जो है उसके हमारे के कोशल जी जो पूरे विधाय कि वो भी हां पे थे और नीचे जो है वो शर्मा जी है विजे शर्मा जी वो भी हाँ पे थे और सारे साथियों ने एक अठे होके जो पूरे हिंदुस्तान में एक मोहिम चली है कि इस प्रकार से जो एंटिनेशनल लोग हैं जो हिंदुस्तान को तोड़ना चाह रहे हैं धर्म और जातिवाद के नाम से लोगों को बाटना चाह रहे हैं जिन्होंने अनिंप्लॉइमेंट के बारे में कुछ नहीं किया जिन्होंने भरष्टाचार जो है वो डट के इस हिंदुस्तान के अंदर चोटे दुकानदार मार दिये और काला धन और ज्यादा बढ़ गया इस परकार से यह जो परसितियां आज की कारिक में पैदा हो शागरी है भातिय जन्ता बार्टी आज उनके ऊपर से लोगों का ध्यान वह हटाना चारी भातिया वादु यह कर रही है कि यहाँ पे धर्म के नाम पर जाती नाम पर हिंदू और मुस्लिम के नाम से लोगों को बाठा जाये लेकिन आप यह नहीं हो पाएगा क्योंकि झेल पुचर से विद्धान को विजानी की दुरूरत है। रजल अतनतर को बजबूत करने की दुरूरत है। और इसलिए आने वाले दिनों में, जो हिंडुस्तान में हो रहा है, चार तैरी को पता चुलेगा। किमाचिर प्रदेश की चारों की चारों सिटें जो है वो कांगर्स पार्टी के हक में जाएगी, यह हमारा प्रयास सबका है, कि हमिर्पुर पार्लिमेटरी कॉनिशिवेंसी से यहां से अनुराग धात्पुर पोजवा है हरा के यहां से राजादा जो हमरे उना से केनिडेट है उनको विज़े बिनाये जाएगा